तो ये हमारी आलू और हरे मटर की सब्ज़ी बनके तैयार है। इस रेसिपी के लिए हमने आधा के जी आलू को हमने बॉयल करके इस प्रकार के शेप में काटा है। आधा के जी हरा मटर और तीन बड़े साइज़ का टमाटर, एक बड़े साइज़ का प्याज और एक इंच अदरक का टुकड़ा हमने लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। तेल थोड़ी सी हम ज़्यादा डालेंगे, दो से तीन चम्मच, बड़े चम्मच, और उसमें ये पंचफोरन डालेंगे, एक छोटी चम्मच और तीन से चार सूखी मिर्च। तो इन सारे को डाल के हम इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम प्याज डालेंगे इसमें और साथ ही मटर के दाने भी हम डालेंगे इसी में एक साथ, ताकि ये हमारा टमाटर, ये सॉरी, ये हमारा मटर और जो प्याज है दोनों अच्छे से पक जाए। तो अब हम इसे कवर करके पकाएँगे ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए हमारा थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर आ गया है, क्योंकि मटर में थोड़ा सा पानी होता है ज़्यादा, तो अभी मॉइस्चर आ गया है। तो अब हम इस स्टेज पे लगभग छः से सात मिनट इसे कवर करके पकाने के बाद हम इसमें अदरक ऐड करेंगे और उसके बाद मसाले। मसाले में हमने धनिया, लाल मिर्च पाउडर और ये ज़ीरा पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तो इन सारे मसालों को हम डाल के हम इसे भून लेंगे। तो इसमें हम थोड़ी सी पानी ऐड कर लेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से बिल्कुल सेपरेट हो सके, अच्छे से भुन जाए। तो इसी प्रकार से ये देखिए, आप इसे भी भूनेंगे लगभग चार से पाँच मिनट तक। तो पानी डालने के बाद हमने इस प्रकार के देखिए हमारा ये मसाला भी भुन के रेडी हो गया है। तो अब हम इसमें टमाटर ऐड कर लेंगे। टमाटर हमने तीन बड़े साइज़ का लिया था, तो आप चाहे तो टमाटर और भी डाल सकते हैं। इस प्रकार की सब्ज़ी में थोड़ी सी खटास भी आपको अच्छी लगेगी। वैसे आपको उतना खटास पसंद नहीं है तो आप नहीं डालें, लेकिन ऐसे इस प्रकार से आप डालते हैं तो खटास आएगी सब्ज़ी में। तो इसे हम कवर करके पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा ये टमाटर हल्का सा रोस्ट हो गया है और उसके बाद हम फाइनली ये आलू डालेंगे। आलू हमने हाफ के जी लेके इसे बॉयल किया था और उसे इस प्रकार के शेप में काटा है। तो अब इन सारे आलूओं को हम एक साथ मसाले में मिलाएंगे।
तो ये हमने लगभग पाँच से छः जनों के लिए हमने खाना बनाया है सब्ज़ी। तो ये देखिए, हमारा मसाला अच्छे से आलू में मिल गया है अच्छे से। तो अब हम इसमें नमक डाल लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। तो ये देखिए हमारा ये फाइनली पक गया है। और थोड़ी सी हम पानी यहाँ पे डालेंगे। आपको पसंद पानी डालना नहीं हो तो आप नहीं भी डाल सकते। हमने थोड़ी सी पानी डाल के इसे बनाया है। तो ये देखिए हमारा फाइनली बन के तैयार है। अब हम इसमें थोड़ी सी गरम मसाला ऐड कर लेते हैं। तो गरम मसाला डालने के बाद हम इसे मिला के तो ये हमारा फाइनली आलू और हरे मटर की सब्ज़ी बन के तैयार है। तो ये देखिए कितनी चटकदार बनी है सब्ज़ी। तो कैसी लगी ये रेसिपी फ्रेंड्स हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।